नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Bignet fantasy cricket में। इस वीडियो में मैं कवर कर रहा हूं आपके साथ आरसीडी और USGC के बीच में जो नई सीरीज शुरू हो रही है ECS T10 Dresden series जो शुरू होने वाली है, इसके बारे में बात करूंगा। इस वीडियो में कंप्लीट एनालिसिस बताऊंगा आपको सारे प्लेयर्स के जो ऑफिशियल स्क्वाड स्क्वाड में जो मेंबर हैं उनमें से प्लेइंग इलेवन क्या होने वाली है, जो इन्होंने ऑफिशियली अपनी वेबसाइट पर अपडेट कर दी है, उस उस प्लेइंग इलेवन के बारे में भी डिस्कस करूंगा। और हर एक प्लेयर का आपको बैटिंग एवरेज क्या है, बॉलिंग एवरेज क्या है, वो सारा का सारा मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कंप्लीटली। सबसे पहले गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बोल दूं कि सबसे पहले ये जो सीरीज़ है, ये RCD versus USGC जो पहला मैच खेला जाने वाला है, ये जो सीरीज़ है नई सीरीज़ शुरू हो रही है, दस दस ओवर के दोनों मैचेस खेले जाएंगे। और ये सीरीज़ जो है Germany की है। ECS यहाँ पे आप देख रहे हैं, ECS लिखा हुआ है। ECS जो है ये यूरोप की सीरीज़ होती है, उनको ECS से डिनोट किया जाता है dream11 में। और ये जो है Germany की सीरीज़ है। ये चौदह अगस्त चौदह अगस्त तक ये सीरीज़ चलेगी। पाँच टीमें इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट कर रही है। पहला match R R D C R C D versus U S G C, full form है RCD की RC Dresden और और USG की है USG Chemnitz. उसके बाद बाकी के जो तीन टीमें हैं वो BSV Britannia है, BSC रिहार्गबे है और बर्लिन ईगल्स हैं। बर्लिन ईगल जैसा आपकी आपको नाम से भी लग रहा होगा, बर्लिन ईगल जो है Germany की एक सिटी है, तो Germany का ये टूर्नामेंट है दस दस ओवर का। अब मैं पहले एक चीज़ और क्लियर कर दूँ, जो टूर्नामेंट में रन्स आप एक्सपेक्ट करेंगे, जो स्कोर आप एक्सपेक्ट करेंगे, वो आप 80 से 100, 110, इससे ज़्यादा बिल्कुल आप एक्सपेक्ट मत करना। यही बस स्कोर आपको ज़्यादातर देखने के लिए मिलेगा। छोटे टोटल भी आपको ज़्यादातर देखने के लिए इस टूर्नामेंट में मिल सकते हैं। चलिएगा इसमें कंप्लीट स्टैट्स के बारे में बात कर लूँ दोनों ही टीमों के जो प्लेयर हैं। सबसे पहले मैं रग्बी क्रिकेट Dresden से बात करता हूँ। RCD जो कि जो कि शॉर्ट फॉर्म इनका RCD है, उनके मैं आपको पूरे स्टैट्स यहाँ पर बता देता हूँ। RCD का सत्ताईस मेंबर का स्क्वाड दिया गया dream11 में, लेकिन सत्ताईस में से केवल बाईस प्लेयर मैंने यहाँ से जैसे नंबर दे रखे हैं, केवल बाईस प्लेयर ऐसे हैं जो कभी ना कभी किसी ना किसी लीग में खेले हैं, जिनके रिकॉर्ड अवेलेबल हैं। बाकी सब यंगस्टर हैं और डेब्यूटेंट हैं जिन्होंने आज तक कोई टूर्नामेंट नहीं खेला है। तो मैं उन चार प्लेयर के बारे में तो आपको कुछ नहीं कह सकता जिन्होंने कुछ नहीं खेला है, लेकिन जिन्होंने आज तक कोई ना कोई लीग खेली है उनके बारे में यहाँ पे मैं सारे स्टैट्स आपके सामने लेकर आ गया हूँ और इस वीडियो में उनके सामने उसके बारे में बात करूंगा, फिर प्लेइंग इलेवन के बारे में और लास्ट में dream11 की टीम के बारे में। सबसे पहले आर RCD के बारे में बात करता हूँ। देखिए, गुलजार रसूल इनकी टीम से एक बहुत बड़ा नाम है जिनको आपको अपनी टीम में जरूर पिक करना है। तीस की इनकी औसत है, एक सौ छब्बीस का स्ट्राइक रेट है। हालांकि एक चीज़ और बता दूं, ये गेंदबाजी भी करते हैं, यहाँ पे विकेट कभी नहीं मिला। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो जो मैंने नंबर्स लिखे हुए हैं ये मैचेस हैं। सबसे पहले जैसे इन्होंने छः मैचेस लिखे, फिर ये रन है, यहाँ पे एक सौ तेईस रन इन्होंने टोटल बनाए, फिर एवरेज दिखा है मैंने, फिर थर्टी का इनका एवरेज है, स्ट्राइक रेट दिखा है मैंने यहाँ पे वन ट्वेंटी फाइव का, और विकेट्स, ये डब्ल्यू का मतलब है विकेट आज तक कितने मिले अगर बॉलिंग कराई है तो, तो ये है, ये सारे के सारे स्टैट्स मैंने आपके सामने यहाँ पे लिख के पहले ही रख दिए हैं। अब यहाँ पे संदीप कंबोज है, उसके बाद दूसरा ऑप्शन छः मैचेस खेले इन्होंने भी, उन्नीस की औसत से इन्होंने रन बनाए हैं। सैयद वकार शाह हैं, इन्होंने तेरह की औसत औसत से रन, रन बनाए, लेकिन एक अच्छे ऑलराउंडर हैं। उसके बाद विकेट कीपिंग में इनके पास वैसे तो तीन ऑप्शन है, लेकिन जो ऑफिशियली खेल चुके हैं कभी ना कभी कोई लीग, उसमें से दो ऑप्शन है। एम डी निज, मोहम्मद निजमुल है, उसके बाद दूसरे है मुस्तफ़ा खान। तो यह इन दोनों में से यहाँ पे आप देखेंगे बावन की औसत है निजमुल की, लेकिन वो इसलिए है कि चार मैचेस में केवल एक ही बार आउट हुए हैं। तीन पारियों में इनकी बैटिंग आई है आज तक चार मैचेस में। यहाँ पे मैंने वो लिखा नहीं है कि तीन पारियों में आई है, लेकिन मैंने जब इनके स्टैट्स निकाले तो मैंने सारी चीज़ देखी हैं। चार मैचेस में से तीन पारी में इनकी बैटिंग आई है और तीन पारियों में से ये केवल एक पारी में अभी तक आउट हुए हैं, तो बावन की औसत इसलिए है, बाकी ऐसा नहीं है कि बहुत बड़े प्लेयर है। उसके बाद अनिरुद्ध दास हैं, ये बल्लेबाजी में आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा। यहाँ पे इनकी एवरेज भले ही कम है लेकिन बल्लेबाजी काफ़ी अच्छे हैं। उसके बाद कपिल हैं, उसके बाद अजाम है, विवेक हैं, अश्विन प्रकाश हैं। यहाँ पे एवरेज आप देखेंगे इनकी काफ़ी अच्छी है, सबकी पैंतीस चालीस की एवरेज है, हालांकि ज़्यादा एक्सपीरियंस किसी को भी नहीं है। उसके बाद मुस्तफ़ा खान के बारे में मैं आपको बता दिया, सिर्फ विकेट कीपर ही है, बाकी कुछ खास ऑप्शन नहीं है। बिलाल है, आपको एक ठीक ठाक ऑलराउंडर मिल जाता है, लेकिन इन्होंने अभी तक कोई भी विकेट नहीं लिया है। उसके बाद अजीश है, हिमांशु हैं, श्रीराम है, विवेक सी है, उसके बाद कपिल है, दो कपिल हैं इस टीम में गाइस मैं आपको बता दूं, लेकिन दूसरे वाले जो हैं वो उन्होंने अभी तक कोई भी क्रिकेट टूर्नामेंट नहीं खेला तो उनके रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है। उसके बाद बिलाल, राहुल, विकास, कपिल, उसके बाद एक और कपिल, यहाँ पे एक कपिल ये है, एक कपिल ये है, या इनमें कंफ्यूज मत करना, इनके सिवा भी एक और कपिल है, गणेश है और राहुल है। तो गाइस इसमें से देखिए मैं आपको की प्लेयर बता देता हूँ, जो जो अगर प्लेइंग इलेवन में आएंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। एक चीज़ और मैं दिखा दूँ, जो ऑफिशियल टीम, ऑफिशियल इनकी टीम है, उन्होंने अपने कुछ प्लेइंग इलेवन के प्लेयर यहाँ पे एक प्लेइंग इलेवन अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर डाली है इस मैच के लिए। ये आप जो स्क्रीन के लेफ्ट साइड पर देख रहे हैं ये पूरी प्लेइंग इलेवन डाली है। कपिल है सबसे पहले, उसके बाद विवेक चंकार है, उसके बाद गुलजार रसूल है, संदीप कंबोज है, सैयद वकास हैं, उसके बाद हिमांशु भारद्वाज है, अश्विन प्रकाश, अजीश ओमनकर, अनिरुद्ध दास और शिवनाम राहुल राहुल ग्रोवर और बारवे नाम के बारवे के तौर पे विवेक को रखा हुआ है। यहाँ पे देखिए मैं यहाँ से आपको बता दूं कौन कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर है। गुलजार रसूल सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए प्लेयर रहेगा, उसके बाद सैयद वकार शाह आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। यहाँ पे मैं आपको प्लेइंग इलेवन में दिखा देता हूँ। गुलजार रसूल यहाँ पे देख सकते हैं आप, गुलजार रसूल का नाम लिखा हुआ है। उसके बाद सैयद वकार शाह का मिडिल ऑर्डर में नाम लिखा हुआ है। ऑलराउंडर है सैयद, यहाँ पे इन्होंने केवल बैटिंग, यहाँ पे आप देख सकते हैं बैट बना हुआ है, लेकिन है ये ऑलराउंडर। उसके बाद हिमांशु भारद्वाज आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, इतना ऊपर बैटिंग करते नहीं है, मिडिल और नीचे नीचे की तरफ निचले क्रम में बैटिंग करते हैं। यहाँ पे जरूर इनको मिडिल ऑर्डर में रखा गया है, लेकिन प्लेइंग इलेवन मिडिल ऑर्डर में रखा है, लेकिन नीचे बैटिंग करते हैं। अश्विन प्रकाश बल्लेबाजी कर सकते हैं। उसके बाद अजनीश भी ठीक ठाक ऑप्शन है। यहाँ पे की प्लेयर मैं आपको फिर रिपीट कर दूँ, सैयद को आपको जरूर लेना है, गुलजार को आपको अपनी टीम में जरूर लेना है, संदीप कंबोज को भी आपकी अपनी टीम में ज़रूर लेना है, अनिरुद्ध दास को आपकी आपको अपनी टीम में ज़रूर पिक कर लेना है। तो गाइस ये वो चार ऑप्शन मेरे हिसाब से जो इस, इस टीम के सबसे बेस्ट चार ऑप्शन ऑप्शन होंगे वो मैंने आपको बता दिए। उसके बाद चलिए दूसरी टीम के बारे में बात कर लेता हूँ, वो है USG Chemnitz, यानी कि USGC जो आपको शॉर्ट फॉर्म में इस, इस dream11 में देखने के लिए मिलेगी। देखिए इनका जो स्क्वाड है वो बहुत बड़ा स्क्वाड है। अब मैं आपको की प्लेयर के बारे में बताऊंगा सीधा। यहाँ पे आप जो भी टीम होगी मैं आपको स्क्रीनशॉट ले लेना आप, मैं आपको भी थोड़ी देर में फुल स्क्रीन मोड पे दिखा दूंगा। राजेश है, नागेश नवजारा सात मैचेस में देखिए छियालीस की औसत, इनकी टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। मैं आपको बता दूं कि USGC की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है RCD के मुकाबले में। उसके बाद लोगा है, लोगा इनका नाम मैंने शॉर्ट फॉर्म में रखा हुआ है, कार्तिकेयन एम लोगा। यहाँ पे छत्तीस की भी इनकी औसत है, ये भी काफ़ी बहुत अच्छा ऑप्शन है। जो मेन प्लेयर प्लेयर है गाइस वो मैंने ऊपर ऊपर लिख दिया, बाकी के जो ठीक ठाक नहीं है वो मैंने नीचे लिख रखे हैं। उसके बाद समाद अब्दुल हैं, तरुण गोपी हैं, उसके बाद सईदुल्ला है, गोपीनाथ हैं, विकेट कीपर में संदीप हैं। एवरेज देखेंगे सबकी ठीक ठाक है, तकरीबन बीस से ऊपर तीस, पैंतीस, चालीस की एवरेज सबकी है। तो ये जो ऊपर के छः ऑप्शन है, इन ऑप्शनों में से आप किसी के साथ भी जा सकते हो, सबके सब बहुत अच्छे ऑप्शन हैं।
ये मेन प्लेयर जो की प्लेयर रहेंगे ये सारे मैंने ऊपर लिख दिए हैं। उसके बाद गाइस आकाश अशोक को आपको ज़रूर अपनी टीम में देखना है, अगर आप कहीं से मेंटेन कर पाते हैं। एक दिक्कत मैं आपको ज़रूर बता दूं कि होने वाली है वो DREAM11 में ये होने वाली है कि ज़्यादातर लगभग लगभग आधी टीम ग्यारह प्लेयर या बारह प्लेयर आपको सारे के सारे ऑलराउंडर में देखने के लिए मिलेंगे, तो वो आपको ज़रूर देखना पड़ेगा कि बेस्ट चार ऑलराउंडर कौन से होंगे। अब इनकी जो प्लेइंग इलेवन आई है उसके बारे में भी थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रही जो इनकी ऑफिशियल इसको वेबसाइट पे जो प्लेइंग इलेवन आई है। सबसे पहले ओपन में देखिए राजेश नगराजा, मैंने सबसे ऊपर यहाँ पे इन्हीं का नाम लिखा हुआ है राजेश नगराजा। और ये जो स्टार स्टार जिन जिन खिलाड़ियों के आगे मैंने यहाँ पे स्टार बनाया हुआ है, आपसे देख सकते हैं सभी खिलाड़ी के आगे स्टार बना हुआ है। ये सारे के सारे आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। यहाँ पे देखिए राजेश नगराजा है सबसे पहले टॉप ऑर्डर पे, फिर कार्तिक हैं, फिर उसके बाद वरुण है, समाद समाद अब्दुल हैं। ये वही खिलाड़ी है जो टॉप ऑर्डर पे मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, समाद अब्दुल लिखा हुआ है, कार्तिक को भी लिखा हुआ है। उसके बाद अनुराग है, उसके बाद यूसुफ भी हैं, अब्दुल भी हैं, उसके बाद यहाँ पे तरुण है, सदील है। यहाँ पे देखिए जितने खिलाड़ी हैं मैंने सारे के सारे यहाँ पे लिख दिए हैं और इनके सारे स्टैट्स मैंने आपके लिए यहाँ पे लिख दिए हैं। मैं आपको एक बार फुल स्क्रीन मोड पे दिखा देता हूँ ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले सको। तो गाइज़ ये लीजिए मैंने आपके लिए यहाँ पे लगा दिया, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और जब टॉस हो जाएगा जब टॉस हो जाएगा तो उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि कौन से खिलाड़ी का बैटिंग एवरेज क्या है, बॉलिंग एवरेज क्या है। वहीं सेम मैं यहाँ से भी रग्बी क्रिकेट Dresden की टीम से भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, ताकि आप एडिट कर पाएँ। बाकी यहाँ से यूएसजी के नीचे के प्लेयर्स में तो किसी के खास कुछ एक्सपीरियंस नहीं है, किसी ने खास कुछ यहाँ से किया नहीं है अभी तक, तो इसके बारे में मैं आपको कुछ कह नहीं सकता। टूर्नामेंट बहुत लंबा है, जैसे एक दो मैचेस हो जाएंगे तो हमें आइडिया हो जाएगा कि टूर्नामेंट किस तरफ जा रहा है। चलिए मैं अब बात कर लेता हूँ अपनी DREAM11 की टीम की जो अभी के लिए मैंने बनाई है। एक चीज़ की मैं गारंटी दे रहा हूँ, देखिएगा इस, इस प्लेइंग इलेवन के साथ हंड्रेड परसेंट मत करना, क्योंकि प्लेइंग इलेवन में कुछ चेंजेस हो सकते हैं और जो DREAM11 की टीम हुई मैंने चुनी है इसमें एक दो प्लेयर मिस भी हो सकते हैं। तो आपको टॉस के बाद ज़रूर अपनी टीम याद से चेंज कर लेनी है, ऐसा ना हो कि आपने यही टीम उतार दी और आप टॉस के बाद एडिट ही नहीं कर पाए। ग्रैंड लीग जीतने के लिए बहुत अच्छा अवसर जरूर है, लेकिन आपको टॉस के बाद टीम एडिट करनी है। विकेट कीपिंग में ज़्यादा अच्छे हमारे पास ऑप्शन नहीं है। संदीप को मैंने अपनी टीम में विकेट कीपर के तौर पर अपनी टीम में पिक किया हुआ है। संदीप गाइज वैसे तो एक अच्छा नाम है, अच्छा बल्लेबाज है, लेकिन गाइज इनके इसमें दिक्कत ये है कि कभी कभार ये नीचे बैटिंग करने आ जाता है, तो वो एक ऑप्शन होगी। जो इनके फर्स्ट क्लास के मैचेस थे उसमें से मैंने ज़्यादातर एक चीज़ नोट करी कि जितने मैचेस थे उसमें नीचे बैटिंग करने आए थे, लेकिन यहाँ पे बाकी का कोई भी एक भी अच्छा ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, इसलिए संदीप के साथ मैं जा ही रहा हूँ। उसके बाद अश्विन प्रकाश के साथ मैं एक टीम में गया हूँ, उसके बाद शिवाजी राव के साथ एक टीम में गया हूँ, गोपीनाथ के साथ एक टीम में गया हूँ, एक टीम में अजेश के साथ गया हूँ, अनिरुद्ध दास के अनिरुद्ध दास के साथ भी मैं एक टीम में गया हूँ। अनिरुद्ध दास के साथ आप एक से ज़्यादा ज़्यादा टीमों में जा सकते हो, ये बहुत बहुत ही अच्छा एक ऑप्शन है। आप चाहें तो यहाँ से अजीश को ड्रॉप करके अनिरुद्ध दास को इस सेकंड टीम में भी ले सकते हैं, लेकिन मैं अलग अलग टीम में बनाऊंगा, एक से, सेम सारी टीम तो बनाऊंगा नहीं। उसके बाद एक खिलाड़ी मैंने सेकंड टीम में ड्रॉप किया है गाइस, वो राजेश नगराजा है। ये मैंने सिर्फ ग्रैंड लीग के हिसाब से ड्रॉप किया कि मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग, इसको छोटी टीम में मत करना ड्रॉप, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। देख सकते हैं अपने, मैंने पहले पहली टीम में अपना कप्तान भी बनाया, उसको आप बिल्कुल भी अपनी टीम से ड्रॉप मत कर देना। बाकी नीचे से यहाँ से बोला तो संदीप को मैंने अपनी टीम में रखा हुआ है, सैयद को अपनी टीम में रखा हुआ है, उसके बाद गुलजार रसूल जो कि बहुत बढ़िया ऑप्शन है, ये one of the best option. दोनों टीमों में से अगर मैं सबसे नंबर पहला नाम अगर कोई बोलूँ जो मुझे अपनी टीम में पिक करना है तो मैं गुलजार रसूल को ज़रूर अपनी टीम में पिक करूँगा। यहाँ पे मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाया इनको, लेकिन एक से ज़्यादा जब मैं टीमें बनाऊंगा तो एक दो टीमों में इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करूँगा। और जो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे आप लोग मेंबर्स मेरे साथ जितने भी ज्वाइन हो रखे हो, जो मैं उनको ग्रैंड लीग की टीम प्रोवाइड करता हूँ, मैं इस मैच में हो सकता है कि आपको व्हाट्सएप ग्रुप वालों को सबको बता दूँ कि हो सकता है थोड़ा लेट हो जाए टीम देने में, क्योंकि गाइस बहुत बहुत चेंजेस करने पड़ते हैं टॉस के बाद, उसके हिसाब से मेरे को टाइम लग सकता है। उसके बाद गाइस वरुण को मैंने इस टीम में पिक किया हुआ है, वरुण को मैंने वाइस कैप्टन भी बनाया हुआ है क्योंकि मुझे USGC USGC से एक वाइस कैप्टन की एक अच्छे प्लेयर की ज़रूरत थी और USGC से यहाँ पे कोई वाइस कैप्टन के लिए अच्छा ऑप्शन ऑलराउंडर में अवेलेबल नहीं है। उसके बाद गाइस ऑलराउंडर से या बॉलिंग डिपार्टमेंट से मैंने एक टीम में आकाश को, एक टीम में आदित्य को ट्राई किया, क्योंकि अभी पहला टूर्नामेंट पहला मैच है तो कोई कह नहीं सकता कि कैसी परफॉर्मेंस होगी। एक दो मैचेस जब हो जाएंगे तो हमें आइडिया हो जाएगा कि कौन सा प्लेयर हमें लेना है। कपिल को मैंने दोनों टीमों में पिक किया है, ये मेरे लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। उसके बाद ज़कीर रज़ल को मैंने अपनी एक टीम में पिक किया है और लास्ट में मैंने आनंद को अपनी लास्ट टीम लास्ट प्लेयर के तौर पे USGC से बॉलर के रूप में पिक किया है। अब गाइस ये मेरी टीम का प्रीव्यू देख लीजिए, ये रहा मेरी टीम का प्रीव्यू। विकेट कीपर दोनों में सेम ही है। बाकी यहाँ पे देखेंगे तो आपको एक चीज़ लग सकती है कि तीन तीन ऑलराउंडर मैंने एक ही टीम से ले लिए हैं। वो इसलिए लिए गए क्योंकि यहाँ पे अवेलेबल ही नहीं था। USGC, ये वाइट वाले जो प्लेयर्स हैं ये USGC के प्लेयर्स हैं, वाइट वाले जितने प्लेयर्स आपको दिख रहे हैं, और ये जो ब्लैक वाले प्लेयर हैं वो RCDC के प्लेयर RCD के प्लेयर हैं। तो USGC में ऑलराउंडर ज़्यादा अच्छे नहीं है, इसलिए तीन ऑलराउंडर मैं आपको ज़रूर बोलूँगा कि RCD के तीनों ऑलराउंडर आप यही तीन ऑलराउंडर लेना, वरना कोई और अगर आप लेते हो तो एक से ज़्यादा इनमें से कोई ड्रॉप मत करना। तो गाइज़ ये टीम है, उम्मीद करते हैं इसके साथ मैं और आप फिर से कुछ ऑन कर पाएंगे और एक अच्छा अवसर रहेगा ग्रैंड लीग जीतने के लिए इस टूर्नामेंट में। अगर जब एक दो मैचेस हो जाएंगे, जब मेरे पास प्लेइंग इलेवन बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से आ जाएगी नेक्स्ट मैचेस से, तब ये मैच टूर्नामेंट बहुत अच्छा हो जाएगा आपको किसी भी लीग में जीतने के लिए। तो फिलहाल तो मैं इस वीडियो में इतना ही। जो प्लेइंग इलेवन थी मैं उम्मीद करता हूँ आपने इसकी स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। मैं एक बार फिर से आपके लिए ओपन कर देता हूँ, आप जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये USGC की टीम मैं आपको दिखा रहा हूँ। उसके बाद ये देखिए ये लास्ट के प्लेयर्स हैं। उसके बाद USGC के बाद RCD की टीम के मैं एक बार फिर से दिखा देता हूँ। ये सारे प्लेयर्स हैं, इनके स्टैट्स हैं और इनके आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए तब आप, ताकि आप बाद में जाके इसे एडिट कर पाएँ। तो फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक गुड बाय गाइस। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।